आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस टॉपिक में एक इम्पॉर्टेंट अपडेट हाई स्कूल के उन विद्यार्थियों के लिए है जो एक विषय में फेल हो गए हैं और वे बहुत अधिक परेशान हैं। तो आप एकदम से टेंशन फ्री हो जाइए, क्योंकि इस टॉपिक में आपको बताया जाएगा कि 2024 में जो छात्र फेल हो गए हैं वे कैसे पास हो सकते हैं। तो आइए बिना रुके हम इसे शुरू करते हैं। जो बच्चे चैनल पर नए हो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। परिणाम घोषित करने में यूपी बोर्ड ने 101 वर्षों का रिकॉर्ड तोड़ा। हाई स्कूल के चौबीस लाख बासठ हज़ार छब्बीस और इंटरमीडिएट के बीस लाख छब्बीस हज़ार सड़सठ परीक्षार्थी उत्तीर्ण। प्रयागराज से यह आपका न्यूज है। माध्यमिक शिक्षा परिषद ने परिणाम घोषित करने के मामले में 101 वर्षों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। बारह बारह दिनों में परीक्षा और मूल्यांकन पूरा कराया गया। फिर 19 दिन के भीतर हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के नतीजे घोषित कर दिए गए। शिक्षा निदेशक डॉक्टर महेंद्र देव और सचिव दिव्यकांत शुक्ल के मुताबिक बोर्ड के 100 वर्षों के इतिहास में पहली बार इतने कम समय में परिणाम जारी किए गए हैं। यानी यह पहला बार, पहली बार है कि आपका जो रिजल्ट है वह जल्दी घोषित कर दिया गया। यूपी बोर्ड की परीक्षा के लिए पचपन लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ बयालीस छात्र छात्राओं ने पंजीकरण कराया था। परीक्षा की शुरुआत 22 फरवरी से हुई थी। इसमें हाई स्कूल सत्ताईस लाख उनचास हज़ार तीन सौ बासठ और इंटरमीडिएट के चौबीस लाख बावन हज़ार आठ सौ तीस अभ्यर्थी शामिल हुए थे। कड़ी सुरक्षा के बीच परीक्षा कराई गई। परीक्षाओं के बीच अवकाश कम दिए गए थे। 9 फरवरी तक 12 कार्य दिवस की परीक्षा आपकी पूरी कर दी गई। यानी जो आपका एग्जाम हुआ बहुत ही जल्दी हुआ। अब हम देखते हैं वे छात्र जो एक विषय में फेल हो गए हैं वे कैसे पास हो सकते हैं, या एक या दो विषय में वे छात्र जो कम अंक प्राप्त किए हैं वे अपने अंक को कैसे बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ देख लीजिए, scrutiny के लिए 24 मई तक कर सकते हैं आवेदन। scrutiny एक फॉर्म होता है बोर्ड के द्वारा, या उन विद्यार्थियों के लिए होता है जो एक या दो विषय में कम नंबर पाए हैं और अपना नंबर वो बढ़ाना चाहते हैं, तो इस फॉर्म को डाल दें। अब बहुत से बच्चे परेशान हैं कि इस फॉर्म को हम कैसे फिलअप करें तो आप लोग जिस भी विद्यालय में पढ़ते हैं वहां पर संपर्क कर लीजिए अथवा किसी साइबर कैफ़े के यहाँ संपर्क कर लीजिए जिससे कि आपका फॉर्म पड़ सके। प्रयागराज यूपी बोर्ड का परिणाम जारी करने के साथ ही scrutiny के लिए आवेदन शुरू हो गया है। परीक्षार्थी 14 मई तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी जो आपके पास समय है वह भी हम कह सकते हैं कि बहुत ही कम है। यदि आप अपना नंबर बढ़ाना चाहते हैं तो जल्द से जल्द इसका आवेदन कर दें जिससे कि आपके अंक फिर से बढ़ सकें। आवेदन केवल ऑनलाइन ही किया जा सकता है। इसके लिए पाँच सौ रुपये शुल्क भी जमा करना, यानी अगर आप एक विषय में अपना नंबर बढ़वाना चाहते हैं, यानी फिर से आप री एग्जाम देना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपया अगर दो विषय का आप डालते हैं तो आपको एक हज़ार रुपये का ऑनलाइन करवाना है। जिन परीक्षार्थियों का उनकी मेहनत के मुताबिक अंक ना मिला हो वह scrutiny के लिए आवेदन कर सकते हैं। माध्यमिक शिक्षा परिषद की अपर सचिव विभा मिश्रा ने बताया कि scrutiny का आवेदन वेबसाइट www.upmsp.edu.in पर किया जा सकता है। परिणाम आने के साथ ही वेबसाइट पर इसका लिंक दे दिया गया है। परीक्षार्थियों को ऑनलाइन आवेदन करने के बाद प्रति प्रश्न पत्र की दर से पाँच सौ रुपये शुल्क जमा करना होगा। यदि आप अपना नंबर, यह उन विद्यार्थियों के लिए है जो कम नंबर पाए हैं, काफ़ी अधिक परेशान है कि हम इतना ही क्यों पाए हैं, तो आप फिर से दो विषय का आवेदन कर दीजिए और फिर से परीक्षा दीजिए, उसके बाद आप अपने नंबर को बढ़ा सकते हैं। तो आप वे विद्यार्थी जो परेशान हो गए थे, अपना आवेदन जल्द से जल्द यानी चौदह मई तक करा दें। आप सभी विद्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।